Hi guys, welcome back again my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं प्रियंका और प्रियंका ब्यूटीज में आपका स्वागत है। तो गाइस, आज का जो वीडियो होने वाला है इसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक जो lehanga ये मैंने रिसेंटली अभी बनवाया है। एंड मैं सबसे पहले आप लोगों को बता दूं इसमें कि इसमें जो मैंने फैब्रिक यूज़ किया है वो है ऑर्गेन्जा वाला। एंड ऑर्गेन्जा में भी आपको ना दो से तीन तरीके के पैटर्न मिल जाएंगे, जिनमें जैसे एक तो जो ऑर्गेन्जा आएगा वो मतलब शाइनिंग वाला आएगा, एक विदाउट शाइनिंग वाला आएगा, एंड एक जो आएगा ना वो सिंपल सा, लेकिन उसमें ना शाइनिंग ना सिंपल, लेकिन उसका जो फैब्रिक है ना थोड़ा मतलब स्मूथ सा रहता है। और ये जो मैंने ऑर्गेन्जा का ये जो फैब्रिक लिया है, मैंने ऑर्गेन्जा में मतलब शाइनिंग में लिया है। ये मुझे मैंने लिया है पाँच मीटर, जो कि मुझे बनवाना था डबल अम्ब्रेला वाला lehanga. और इसमें मुझे अच्छा सा फ्लेयर भी चाहिए था, तो मैंने फाइव मीटर लिया है ये। और ये मुझे मिला है अस्सी रुपये पर मीटर, तो आप लगा सकते हो मुझे कितने का मिला होगा। एंड इसमें जो मैंने अंदर में जो लाइनिंग वगैरह लगाई है वो सारी मैं आप लोगों को डिटेल दूंगी वन बाय वन करके। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इसको दिखा देती हूँ जो पैटर्न मैंने बनवाया है उसको। एंड गाइज, ये मैंने मेहंदी के फंक्शन के हिसाब से बनवाया था, इसीलिए मुझे ग्रीन कलर चाहिए था। तो अगर आप लोग भी अगर इस टाइप में या फिर इस वाले फैब्रिक में कोई lehanga बनवाना चाहते हो तो आप अपने अकॉर्डिंग कलर प्रिंट वगैरह चूज करके बनवा सकते हो। मैंने मेहंदी के फंक्शन के हिसाब से बनवाया, आप अपनी जो भी फंक्शन वगैरह हो उसके हिसाब से आप लोग इसको बनवा सकते हो। एंड ये आप देख सकते हो इसका जो फैब्रिक है वो बिल्कुल ऑर्गेन्जा में है। एंड ये आप देख भी सकते हो इसमें हल्की हल्की शाइनिंग है जो कि आपको लाइट में और ज़्यादा अच्छे से दिखेगी, लेकिन ये मेरा कैमरा कैच नहीं कर पा रहा है जो इसमें शाइनिंग है। लेकिन इसमें शाइनिंग है, जैसे जैसे इस पर लाइट वगैरह या फिर जैसे इसका फ्लेयर है वैसे वैसे इसकी जो शाइनिंग वगैरह है वो दिखती है। एंड इसमें आप देख सकते हो रेड एंड पर्पल कलर का मिक्स है, जिससे कि रोज़ वाले फ्लावर की इसमें प्रिंट है। एंड मुझे काफ़ी अच्छा लगा था ये जब मैंने फैब्रिक इसको पसंद किया है तो। एंड इसमें और भी कलर वगैरह अवेलेबल थे, जैसे कि रेड हुआ और येलो, ग्रीन, डार्क ग्रीन, ये सारे कलर वगैरह इसमें अवेलेबल थे। लेकिन मेहंदी के फंक्शन के अकॉर्डिंग मुझे यही ठीक लगा, तो फिर मैंने यही वाला बनवा लिया है। एंड इस टाइप के जो लहंगे होते हैं इनके ऊपर आप जैसे अगर गोटा पत्ती की ओढ़ने चाहो कलर से मैच करते हुए तो वो भी आप ओढ़ सकते हो, या फिर कंट्रास्ट में जैसे इसमें पर्पल एंड रेड कलर है तो अगर आप उसके अकॉर्डिंग यूज़ करना चाहो तो वैसे भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, या फिर आप अपने अकॉर्डिंग भी इसका दुपट्टा वगैरह बनवा सकते हो, आपको जैसे बनवाना है वैसे।
एंड
गाइज ये डबल अम्ब्रेला में है तो इसमें जो फ्लेयर वगैरह है वो बहुत ज़्यादा फ्लेयर है इसमें। पूरा फ्लेयर का भी मैं आप लोगों के एक वीडियो इसका दिखाऊंगी।
वो बैक कैमरे से मैं आपको दिखा दूँगी जो फ्लेयर वगैरह है इसमें। फ्लेयर इसमें खूब हो गया है। और फिर जैसे कि इसको मैंने कली का नाप बनाकर जैसे डबल अम्ब्रेला में बनवाया तो उसमें खूब ज़्यादा अच्छे से मतलब फ्लेयर वगैरह हो जाता है। एंड गाइज़ ये है इसका बेल्ट, आप देख सकते हो। वैसे तो आपकी मर्ज़ी कि आप कितने इंच का बनवाना चाहते हो, लेकिन मैंने इसमें दो इंच का बेल्ट बनवाया है। दो इंच से ना जैसे इसका फ्लेयर वगैरह है एंड जहाँ से आप इसको टक इन करते हो वहाँ से इसकी साइज़ वगैरह काफ़ी अच्छी एंड इसका लुक मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। एंड गाइज़ आप अपने अकॉर्डिंग आपको जितनी साइज़ का बेल्ट बनवाना है वो बनवा सकते हो। जैसे कई कई चार इंच का भी बेल्ट बनवाते हैं, कुछ तीन का भी बनवाते हैं, कुछ सिंगल एक का भी बनवाते हैं। लेकिन मुझे दो इंच ना तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है ना बहुत ही ज़्यादा छोटा हो जाता है। तो मेरे हिसाब से दो इंच का जो बेल्ट होता है वो अच्छा रहता है। एंड इससे जो जिनका मतलब जैसे होता है साइज़ वगैरह अगर ज़्यादा होता है तो वहाँ पे फिटिंग वगैरह भी इससे काफ़ी अच्छी आ जाती है। एंड ये आप देख सकते हो इसमें जो मैंने लटकन बनवाए हैं वो सेम इसी के हैं, जिनमें एक तो जो इसमें लाइनिंग लगाई गई है उसकी है एंड एक जो ये सेम फैब्रिक है उसी के हैं। बाकी मैंने अलग से इसमें कोई लटकन वगैरह नहीं ली है। एंड टाइप करने के लिए डोरी भी मैंने मतलब सेम इसी के फैब्रिक की बनवाई है, जो कि मैंने इसमें लाइनिंग में यूज़ किया गया है उसी वाले फैब्रिक की। तो ये आप देख सकते हो। एंड इसमें जो लटकन लग बनवाए हैं वो है समोसा टाइप में एंड डोरी में थोड़ा थोड़ा गैप करके लटकन इसमें लगाए हैं। एंड इसका जो फैब्रिक है वो ऑर्गेन्जा में है, तो इसका मतलब जो फ्लेयर है वो मतलब बहुत ज़्यादा ऐसे फूला फूला सा रहता है ये lehanga. तो अगर जैसे आप अंदर में कोई can can वगैरह अगर लगवाना चाहते हो तो मेरे हिसाब से तो अगर ना लगाओ तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन ये मैंने मतलब इसको ना नीचे से मैंने जो इसका मतलब पैटर्न जो मैंने बनवाया है वो मैंने पीको वाला इसमें पैटर्न करवाया है एंड उसमें भी जो वायर वाला पीको होता है वो मैंने इसमें करवाया है। तो उससे ना मतलब इसमें आपको कोई भी can can वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उससे मतलब ऑलरेडी ये फुला फुला दिखता है। ये आप देख सकते हो इसका मतलब पैटर्न मैंने इस तरीके का बनवाया है। इससे क्या इसमें मतलब राउंड शेप में ये डिज़ाइन रहती है तो मुझे अच्छी लगती है एंड ये पैटर्न अभी चल भी रहा है तो मैंने ये वाला बनवाया था। और इससे आपको जैसे can can वगैरह लगवाने की मेरे हिसाब से इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि can can वगैरह लगवानी चाहिए तो आप अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हो। लेकिन इस वाले पैटर्न में वैसे भी फ्लेयर काफ़ी अच्छा हो जाता है और डबल अम्ब्रेला है तो जैसे जैसे राउंड राउंड ये वाली जो शेप आती है इस वाले पैटर्न की, तो इससे भी इसमें फ्लेयर वगैरह नीचे से ये फूला हुआ ही रहता है तो उससे फ्लेयर वगैरह इसकी काफ़ी अच्छी आ जाती है। तो ये आप देख सकते हो। एंड ये मैंने करवाया था दस रुपये पर मीटर में एंड पाँच मीटर में इसमें हो गया था लगभग दस मीटर का फ्लेयर।
तो ये मुझे सौ रुपये में बन के मिला था। एंड गाइज़ अब बता देती हूँ जो मैंने इसमें लाइनिंग यूज़ की है उसकी तो ये आप देख सकते हो इसकी जो लाइनिंग है वो पैरेट ग्रीन कलर की है। और ये मैंने लिया था चार मीटर और इसको भी मैंने अम्ब्रेला कट में ही इसके अंदर लगाया है। एंड ये I think मुझे पड़ा है चालीस रुपये पर मीटर फैब्रिक और टोटल ये मैंने चार मीटर लिया है तो आप आइडिया लगा सकते हो। एंड इसको एक्चुअली ना मैंने खुद ने बनाया है इस लहंगे को। तो ये सारी चीज़ें मैंने की है, इसीलिए मैं आप लोगों को सारा आइडिया बता रही हूँ कि अगर आप लोग भी इस टाइप का अगर बनाना चाहते हो तो आप देख लीजिए कि आपको फैब्रिक वगैरह कितने में मिल जाता है और आपको कितने मीटर वगैरह चाहिए होते हैं। एंड गाइज़ मुझे इस लहंगे की टोटल कॉस्ट मतलब सारी चीज़ें मिला के लगभग साढ़े छः सौ रुपये में मुझे ये बन गया था। लेकिन अगर आप लोग जैसे इसकी सिलाई वगैरह करवाते हो तो I think तीन सौ या चार सौ रुपये डबल अम्ब्रेला की सिलाई अलग से लेते हैं एंड फैब्रिक वगैरह वो भी आपका ही होता है। अगर आप शॉप वगैरह से बनवाते हो तो। और ये आप देख सकते हो इसका जो नीचे जो पैटर्न वगैरह रहेगा एंड जो फ्लेयर में नीचे रहने वाला है वो इस तरीके से है इसका पैटर्न। एंड ये काफ़ी अच्छा एंड काफ़ी फ्लेरी मुझे लगा है जो डबल अम्ब्रेला मैंने बनवाया है। इससे इसमें फ्लेयर वगैरह खूब आ जाता है एंड एंड फ्लेरी फ्लेरी काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो गाइस अगर आप लोग भी जैसे खुद बनाना चाहते हो तो अगर जैसे कोई स्टिचिंग वगैरह का अगर आप लोग वीडियो चाहते हो जो कि मैंने बनाया है सेम उसी पैटर्न वगैरह में या फिर कोई और भी जैसे मुझे जितनी सी स्टिचिंग वगैरह आती है उसके अकॉर्डिंग मैं चीज़ें बना लेती हूँ। तो अगर आप लोगों को भी वीडियो वगैरह चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं आप लोगों को वीडियो भी डाल के बता दूँगी। एंड ये आप देख सकते हो जो मैंने इसका ये पीको वगैरह करवाया है वो सारी चीज़। एंड गाइज़ अगर आप लोगों को अच्छा लगा है वीडियो या फिर अगर आप लोगों को भी इस टाइप की और भी वीडियो चाहिए जो भी मेरे पास लहंगे हैं उनके तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आप लोगों के लिए सारे वीडियोस एक एक करके बनाती रहूँगी एंड आप लोगों को दिखाती रहूँगी जो भी मैंने बनाए हैं वो सभी। तो गाइज़ ये था मेरा आज का वीडियो। I hope कि आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में जाके मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। एंड अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। उसकी साइड में जो बेल आइकन वाला बटन होता है उस पर भी ज़रूर से क्लिक करें ताकि मेरे जो भी और भी आने वाले वीडियोज हो वो सबसे पहले आप लोगों को मिलते रहे। एंड गाइज़ आप लोग वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा ताकि uh, जो भी और भी लोग हैं जो uh, मतलब शादी वगैरह के फंक्शन के हिसाब से कुछ चूज़ करना चाहते हैं तो उन लोगों को थोड़ा आइडिया हो जाए एंड इस टाइप की जो कि कम बजट की ड्रेस हो वो आप लोग बनवा सको। क्योंकि आजकल बाज़ार में भी लहंगे वगैरह तो आपको कई तरीके के मिल जाएंगे, लेकिन जैसे किसी को होता है कि फ्लेयर ही चाहिए, फ्लेयर वाले लहंगे चाहिए, तो वो आप लोग घर में भी बना सकते हो एंड ख़ुद भी इन सारी चीज़ों को अपने से बना सकते हो। तो अगर आप लोगों को चाहिए कि मैं इसका वीडियो डालूँ तो वो भी मैं आप लोगों के लिए अवेलेबल करवा दूँगी। एंड गाइज़ ये है इसका जो बैक कैमरे से मैं इसको वीडियो बनाई हूँ वो, और आप ये देख सकते हो इसमें कितना अच्छा फ्लेयर है। एंड अगर आप लोग इसका पूरा फ़ोटो या फिर लुक देखना चाहते हो तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम एम इसी नाम से है, प्रियंका के नाम से। एंड आप वहाँ जाके फॉलो कर लीजिएगा तो आपको जो भी ड्रेस वगैरह मैं दिखाती हूँ सारी चीज़ों के अपडेट एंड फ़ोटोज़ वगैरह आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। एंड गाइस इस लहंगे की सबसे ख़ास बात मुझे ये लगती है कि बिल्कुल लाइट वेट है। जैसे अभी गर्मी वगैरह का सीज़न है उसके अकॉर्डिंग इस लहंगे का जो वेट वगैरह है वो बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल लाइट वेट एंड काफ़ी अच्छा इसमें लुक वगैरह फ़ोटो वगैरह भी काफ़ी अच्छे आते हैं। एंड डे के फंक्शन के हिसाब से मुझे काफ़ी कंफर्टेबल भी ये लग रहा था। एंड वैसे अगर अभी के जैसा सीज़न है उस टाइप के हिसाब से अगर आप देखें तो जैसे बहुत ज़्यादा हेवी ड्रेस में पसीने वगैरह की प्रॉब्लम भी रहती है, तो वो इस चीज़ में नहीं होने वाली है। ये सारी चीज़ें मुझे इसकी अच्छी लगी है। एंड इसका फैब्रिक भी मतलब ओके टाइप का है, तो इसमें काफ़ी अच्छा रहने वाला है, काफ़ी कंफर्टेबल है। एंड बहुत ज़्यादा हेवी वेट वगैरह इसमें नहीं है, सिंपल सा है, लेकिन लुक वगैरह इसका काफ़ी अच्छा है। आप अपने अकॉर्डिंग अगर ये फैब्रिक लेना चाहते हो तो सब जगह की अलग अलग प्राइस ये रहती है। मेरे यहाँ पे मुझे अस्सी रुपये पर मीटर में मिला था। आप लोगों के वहाँ पे कितने पर मीटर में मिलता है वो भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। And thank you for watching my video. Till then bye guys.